तो guys Black Panther Wakanda Forever finally आ चुका है और देखा जाए तो मूवी में जो कुछ भी हुआ उसका मेन सोलो रीजन वाइब्रेनियम ही था। लाइक ना गवर्नमेंट वाइब्रेनियम के पीछे पड़ती, ना नेमोर या टलोकन को बाहर आना पड़ता। एंड ऑफ कोर्स ये तो पक्का है कि जब तक गवर्नमेंट को वाइब्रेनियम नहीं मिलता ये लोग शांति से नहीं बैठने वाले। एंड पॉसिबली फ्यूचर में ही वाइब्रेनियम को लेके हमें कोई बड़ी वॉर देखने मिल सकती है जिसमें वकांडा और टलोकन सेंटर पॉइंट्स होने वाले हैं। But now the main thing is Wakanda Forever में हमें ये भी पता चला कि ऑल this time vibranium बस वकांडा में ही नहीं बल्कि टलोकन में भी उसी मात्रा में अवेलेबल था एंड ये चीज लिटरली बहुत कुछ चेंज कर देता है। सो अब बात करें कि वाइब्रेनियम वकांडा और टलोकन में आया कैसे एंड क्या ये कोई और लोकेशन में भी वास्ट अमाउंट में हो सकता है। तो गाइस जैसे कि हमें पता है कि मिलियंस ऑफ ईयर्स पहले एक वाइब्रेनियम का एस्टेरॉयड अफ्रीका के कॉन्टिनेंट में गिरा था एंड इसने वहां के एनिमल लाइफ के साथ साथ वेजिटेशन को भी कई हद तक अफेक्ट किया था, जिससे हार्ट शेप्ड हर्ब का भी क्रिएशन हुआ और वहीं से ही वकांडा और ब्लैक पैंथर की शुरुआत हुई। बट वकांडा फॉरएवर में नेमोर ने ये रिवील किया कि वाइब्रेनियम का एक और एस्टेरॉयड युकाटन पेनिनसुला में भी गिरा था, उस एग्जैक्ट लोकेशन में जहां रियल लाइफ में डायनासोर को एक्सटेंड करने वाला मीटियोरॉइड भी गिरा था। एज ए रिजल्ट उस रीजन का भी वेजिटेशन म्यूटेट हो गया और वही म्यूटेटेड हर्ब को कंज्यूम करके नेमोर के लोगों को अंडर वाटर एबिलिटीज मिली है एंड बाद में उसी ट्राइब ने ही अंडर वाटर टलोकन की शुरुआत की। इवन इसी हर्ब के कारण ही अनबॉर्न नेमोर के एक्स जीन भी एक्टिवेट हो गए। आज आपको याद ही होगा कि नेमोर खुद बोलता है कि वो एक म्यूटेंट है। सो ये प्रूफ करता है कि वाइब्रेनियम में समहाउ एक्स जीन एक्टिवेट करने की भी एबिलिटी है, जो कि फ्यूचर में हमें आगे शायद फिर से देखने मिल सकता है। सो अब बात करें कि ये वाइब्रेनियम के एस्टेरॉइड्स को अर्थ पे किसने भेजा या ये सब कुछ एक बहुत ही बड़ा कोइंसिडेंस था। तो गाइस now हमें ये भी पता है कि मिलियंस ऑफ ईयर्स पहले सेलेस्टियल एरिसन the जज ने एक लाइफ सीड अर्थ पे भेजा था जिससे इटर्नल्स में टियामुट का जन्म हुआ। So now what if Wakanda और टलोकन में गिरने वाले वाइब्रेनियम एस्टेरॉइड्स एक्चुअली में टियामुट के सीड के सेल के टुकड़े हों एंड अर्थ के एटमॉस्फेयर में आने के बाद ये स्कैटर होके वकांडा और टलोकन और maybe in some other locations में भी गिरे हों। सो इस थ्योरी के हिसाब से सेलेस्टियल्स ने ही अर्थ पे वाइब्रेनियम को भेजा होगा। और अगर बात करें क्यों, तो गाइस पहला तो वाइब्रेनियम का स्ट्रॉन्ग सेल सीड को पूरी तरह से प्रोटेक्टेड रखता अर्थ के इंपैक्ट से। Then guys टियामुट को ग्रो करने के लिए उसे प्लैनेट के किसी इंटेलिजेंट लाइफ फॉर्म से एनर्जी अब्सॉर्ब करने की जरूरत है, यानी कि ह्यूमन रेस से। एंड ऑफ कोर्स उस टाइम तो डायनासोर्स थे एंड उनके इंटेलिजेंस के हिसाब से टियामुट को बिलियंस क्या ट्रिलियंस ऑफ ईयर्स लग जाते बड़े होने में। सो what if टियामुट के इस सीड या एस्टेरॉयड इसे जो भी बोल लें, इससे डायनासोर्स भी साफ हो गए एंड मिलियंस ऑफ ईयर्स बाद इसी वाइब्रेनियम सेल के म्यूटेशन से एप्स ह्यूमंस में ट्रांसफॉर्म हुए हो एंड ये लोग all over the world migrate हो गए हों। एंड ऑब्वियसली जिनके पास वाइब्रेनियम और वाइब्रेनियम हर्ब्स का एक्सेस था वो रैपिडली डेवलप करते गए लाइक वकांडा, जिससे टियामुट की ग्रोथ भी रैपिडली होती गई। और अब बात करें कि क्या ये वाइब्रेनियम का एस्टेरॉयड यानी सेल कहीं और भी गिरा होगा, तो गाइस कॉमिक्स में वाइब्रेनियम का एक और एस्टेरॉयड अंटार्कटिका में भी गिरा था, बट वहां का वाइब्रेनियम दूसरे वाइब्रेनियम से बहुत अलग था, इनफैक्ट टोटली ऑपोजिट था, सो इसे एंटी मेटल का भी नाम दिया गया था। एंड इवन कॉमिक्स में सैवेज लैंड भी अंटार्कटिका में ही लोकेटेड है, जो कि म्यूटेंट से हेवीली रिलेटेड है। सो what if MCU में भी ऐसा हो एंड अंटार्कटिका में भी वाइब्रेनियम सेल का एक एस्टेरॉयड गिरा हो और उसने वहां के कुछ रीजन को हेवीली म्यूटेट कर दिया हो, जिससे सैवेज लैंड का क्रिएशन हुआ हो। एंड I know कि गाइस इस थ्योरी में बहुत से what ifs हैं, बट गाइस ट्रस्ट मी इसके सच होने के बहुत चांसेस हैं, क्योंकि रिसेंटली ही ये रिपोर्ट मिला है कि थंडरबोल्ट्स में शायद गवर्नमेंट थंडरबोल्ट्स की टीम को सैवेज लैंड भेज सकती है किसी तरह के मेटल को हासिल करने के लिए, जो कि मुझे लगता है कि वाइब्रेनियम ही होने वाला है। Because guys obviously government को वकांडा या टलोकन से घंटा कुछ नहीं मिला, सो मे बी वो अंटार्कटिका से ही वाइब्रेनियम को लाना चाहते हैं। बट गाइस ऑफ कोर्स ये तो हमें टाइम के साथ ही पता चलेगा। सो गाइस let's see क्या होता है। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दें, और अगर आप अभी तक वीडियो को देख रहे हैं तो guys thank you so much. आपके क्या थॉट्स है इस थ्योरी को लेके, let me know in the comments. और इस वीडियो में 10 लाइक्स का टारगेट रखते हैं तो गाइस प्लीज पूरा कर देना, और अगर आप नए हैं तो ऐसे ही सारे लेटेस्ट अपडेट्स, न्यूज और थ्योरीज के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और मैं आपसे मिलूंगा अगले वीडियो में, तो तब तक hasta la vista and take care.